YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
बीजेपी सांसद शांता कुमार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर किसानों के साथ सीधे सहायता की मांग की है। उन्होंने पीएम से मांग की है कि सरकार किसानों की बेहतरी के लिए सीधी आय सहायता की शुरुआत करे। उनका कहना है कि आज तक किसी भी सरकार ने किसानों की सुध नहीं ली है। साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार किसानों की आत्महत्या रोकने और खेती से पलायन रोकने के लिए जल्द कदम उठाए। और हिमाचल के राज्यपाल आचार्य देवव्रत ने राष्ट्रपति भवन में आयोजित दो दिवसीय उनचासवें राज्यपाल सम्मेलन में भाग लिया। आचार्य देवव्रत ने बताया कि इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्राकृतिक कृषि में उनके अनुभव को देखते हुए उन्हें किसानों की आय दोगुनी करने और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में शून्य लागत की प्राकृतिक कृषि के प्रचार और प्रसार की ज़िम्मेदारी मिली है। साथ ही राज्यपालों के नेतृत्व करने का आदेश भी मिला है। साथ ही उन्होंने बताया कि कृषि से अलग केंद्रीय योजनाओं, विश्वविद्यालय स्तर पर शिक्षा के स्तर को बढ़ाने की कोशिश, कौशल विकास, आंतरिक सुरक्षा, सामाजिक सरोकार के विषयों पर चर्चा हुई। इस अवसर पर अपने संबोधन में राज्यपाल ने कहा कि प्रधानमंत्री के किसानों की आय को साल 2022 तक दोगुना करने के संकल्प पर हर राज्य गंभीरता से काम कर रहा है। उन्होंने किसानों की आय दोगुनी करने और किसान आत्मनिर्भर बनाने के लिए शून्य लागत प्राकृतिक कृषि का विकल्प चुना है। गौपालन से जुड़ी इस प्राकृतिक कृषि की विस्तृत जानकारी को लेकर उन्होंने शून्य लागत प्राकृतिक कृषि नाम से एक पुस्तक के लेखन और प्रकाशन का कार्य भी किया, जिसे प्रदेश के किसानों को निःशुल्क दिया जाएगा। इस अवसर पर उन्होंने ये पुस्तक राष्ट्रपति और सभी राज्यपालों को दी है। हिमाचल कांग्रेस प्रभारी रजनी पाटिल 11 जून को शिमला के दो दिवसीय दौरे पर जाएँगी और वहाँ पार्टी मुख्यालय पर प्रदेश कांग्रेस कमेटी की आम सभा को संबोधित करेगी। इस बैठक में प्रदेश कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारी, जिलाध्यक्ष, ब्लॉक अध्यक्ष, अग्रणी संगठनों और विभागों के प्रमुख मौजूद रहेंगे और साथ ही शाम के समय कांग्रेस के पूर्व विधायकों के साथ बैठक का आयोजन करेगी। इस दौरान लोकसभा चुनावों को लेकर प्रदेश के नेताओं से चर्चा करेंगी। वहीं प्रदेश कांग्रेस मीडिया विभाग के चेयरमैन नरेश चौहान को जानकारी दी है कि हिमाचल कांग्रेस की नवनियुक्ति प्रभारी पार्टी नेताओं, पदाधिकारियों, पूर्व विधायकों और पार्टी के पूर्व अध्यक्षों के साथ बैठक कर आगामी रणनीति तैयार करेगी।